Hi guys, welcome back in this new video. तो इस वीडियो में हम देखेंगे काइनामेटिक्स में जो हमने मोशन इन वन डायमेंशन और मोशन इन टू डायमेंशन का जो पूरी हमारी थ्योरी है उसे जो है हमने क्वेश्चन के थ्रू जो है वो पूरा कंप्लीट कर लिया है। तो आज हम क्या करेंगे कि आज हमारा जो काइनामेटिक्स है जिसमें हमने मोशन वन डायमेंशन और मोशन इन टू डायमेंशन जो है वो पढ़ा था, तो इस समय हम उसके एक शॉर्ट नोट्स को, उसके सारे फॉर्मूलेज को जो है एक जगह पे मैं स्पेशली आपके लिए लिख के लाया हूँ, ताकि जो है आप उसे एग्ज़ाम टाइम या फिर आप आ, इन्हें रिवाइज़ करना चाहते हो तो आप जो है एक कम समय में सारी चीज़ों को जो है आसानी से रिवाइज़ कर सको। तो आइए शुरू करते हैं। तो इसमें सबसे पहले है हमारा मोशन। तो मोशन क्या होता है कि change in position with respect to time is called motion. कि अगर हमने देखा था कि अगर कोई पार्टिकल जो है वो अगर अपना पोजीशन जो है वो टाइम के रिस्पेक्ट में चेंज कर रहा है तो वो क्या कहलाता है, वो मोशन कहलाता है। तो अब है अपना रेस्ट। तो रेस्ट क्या होता है कि there is a no change in position with respect to time is called rest और पार्टिकल। तो यहाँ पे है क्या कि अगर कोई भी पार्टिकल जो है वो टाइम के रिस्पेक्ट में अपना जो मोशन है वो चेंज नहीं कर रहा है, सॉरी अपना जो पोजीशन है वो नहीं चेंज कर रहा है, तो उसे हम कहते हैं कि रेस्ट पे है। और हमने देखा था कि जो यहाँ पे हमारा जो मोशन है, मोशन और अपना जो रेस्ट है ये क्या थे, ये एक रिलेटिव टर्म थे, ये आपस में रिलेटिव थे। तो इन्हें ऑब्जर्व करने के लिए आपको एक ऑब्जर्वर चाहिए, एक फ्रेम ऑफ रेफरेंस चाहिए, ताकि जो है आप उसे आ, अच्छे से ऑब्जर्व कर सकें कि क्योंकि यहाँ पे फ्रेम ऑफ रेफरेंस जो है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। इसी के हेल्प से हम जो है किसी चीज़ को डिफाइन करते हैं कि वो रेस्ट पे है या मोशन को, ठीक है। अब बात करते हैं डिस्टेंस की। ये जो है अपना एक बेसिक टर्म होता है। Length of the path which is travelled by the body, ये टोटल लेंथ होता है जो कि कोई बॉडी जो है वो ट्रेवल करता है। डिस्प्लेसमेंट की बात करें तो ये क्या होता है, ये minimum length of a particle which is travelled, या फिर आप कह सकते हो कि ये शॉर्टेस्ट पाथ होता है कि इनिशियल एंड फाइनल पोजीशन के बीच की जो मिनिमम लेंथ होती है वही हमारी डिस्प्लेसमेंट कहलाती है। अब यहाँ पे अपना एक इंपॉर्टेंट नोट है, वो क्या है कि displacement is depends upon initial and final points, ठीक है। बट जो डिस्टेंस होता है वो होता है टोटल कवर पाथ लेंथ, ठीक है। तो यहाँ पे ये जो है एक इंपॉर्टेंट है, तो इसे जो है आप अंडरलाइन करके रखिएगा। अब बात करें, एक हमारे पास दूसरा जो है इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि जो डिस्टेंस होता है उसका जो मॉड होता है, मॉड मतलब उसका जो मैग्नीट्यूड होता है, डिस्टेंस का जो मैग्नीट्यूड होता है वो हमेशा बड़ा होगा या बराबर होगा डिस्प्लेसमेंट के, क्योंकि डिस्टेंस जो है वो कभी भी डिस्प्लेसमेंट से छोटा नहीं हो सकता, ये जो है आपको ध्यान रखना है।
अब हम अपने फार्मूलेज को जो है वो एक तरह, एक जगह पे जो है यहाँ पे इकट्ठा करके उन्हें जो है आसानी से रिवाइज कर सकते हैं। तो अगर बात करें स्पीड की, तो स्पीड में हमने देखा था कि ये जो होता है टोटल डिस्टेंस अपॉन में टोटल टाइम होता है, इसे हम डिनोट करते हैं एक्स अपॉन टी। अब अगर बात करें वहीं वेलोसिटी की, तो वेलोसिटी होती है हमारी डिस्प्लेसमेंट और टाइम, जिसे हम लिखते हैं X final minus X initial upon time. अब अपना एक इंपॉर्टेंट चीज़ है कि अगर जो डिस्प्लेसमेंट है वो इक्वल टाइम इंटरवल में हो रहा है तो उसके लिए हम क्या फॉर्मूला लगाएंगे। जैसे फॉर एग्जांपल कि कोई पार्टिकल जो है उस वो यहाँ से ट्रेवल किया इक्वल टाइम में, यहाँ वो गया एक सेकेंड में, इसके बाद वो इतनी दूरी गया दूसरे सेकंड में, मतलब आप कह सकते हो यहाँ से यहाँ तक जाने में भी इसे एक सेकंड लगे, यहाँ से यहाँ तक आने में फिर इसे जो है यहाँ से यहाँ तक एक सेकंड लग गया। यहाँ पे इसने चला वेलोसिटी we one से, यहाँ चला इसने वेलोसिटी we to से, यहाँ चला we three से, यहाँ चला we four से। तब उस समय हम जो एवरेज वेलोसिटी लिखेंगे वो क्या होगा, तो उसके लिए अपना फॉर्मूला होता है कि V one plus V two plus V three, ये जो है अपना वी एन जितना होगा अपॉन में एन। जैसे अगर हमने तीन चला तो V one plus V two plus V three, हम एन की वैल्यू जो है वो रख देंगे, तो ये हो जाएगा अपना average velocity in three second. वहीं अगर हम बात करें वो डिस्टेंस जो है वो इक्वल डिस्टेंस ट्रेवल करता है डिफरेंट वेलोसिटी से। इसे कैसे समझे सर? इसे आप कुछ इस तरह से समझिएगा कि जैसे यहाँ पे ये अपनी रोड हो गई, यहाँ पे जो पार्टिकल है, ये वाला जो पार्टिकल है, मान लेते हैं कि ये एक मीटर चला वेलोसिटी we one से, फिर इसके बाद ये वही एक मीटर डिस्टेंस जो है वो ट्रेवल किया वेलोसिटी we to से, फिर उसके बाद वही एक मीटर डिस्टेंस वो फिर से ट्रेवल किया वेलोसिटी we three से। तो अब इस केस में हमें अगर यहाँ पे वी एवरेज निकालना होगा तो हम क्या लिखेंगे, हम यहाँ लिखेंगे N upon one upon V one plus one upon V two plus one upon V three. तो ये जो है हमारा फॉर्मूला होगा, ठीक है। आप इसे जो है ध्यान रखिएगा, ये बहुत ही ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट फार्मूला जो है ये, इसीलिए आप इसे जो है मार्क करके जो है आप यहाँ पे स्टार जो है वो बना के लिख सकते हैं, क्योंकि मैंने यहाँ पे भी स्टार बनाया है क्योंकि ये इंपॉर्टेंट फार्मूला है। वहीं अगर हम बात करें अब इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी की, तो हमने देखा था कि यहाँ पे जो इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी है उसे हम लिखते हैं D X upon D T, कि short interval of a time में कितना डिस्टेंस उसने ट्रेवल किया। तो यहाँ पे बेसिकली हम लिखते हैं कि यहाँ पे अपना ये जो होता है limit x sorry limit t tends to zero होता है जब हम इसे लिखते हैं d x upon d t, क्योंकि अगर समय जो है वो ज़ीरो को टेंड करेगा तो जो हमारी दूरी है या जो हमने डिस्टेंस ट्रेवल किया, जो डिस्प्लेसमेंट ट्रेवल किया, वो जो है वो ज़ीरो की तरफ टेंड होगी। वहीं अगर हम बात करें इंस्टेंटेनियस एक्सीलरेशन की, तो उसे हम लिख सकते हैं d v upon d x, या ए इंस्टेंटेनियस इसका जो रिप्रेजेंटेशन ऐसे होता है। और इसे हम कुछ इस तरह से भी लिख सकते हैं कि जो एक्सीलरेशन होता है उसे हम लिख सकते हैं वी डी वी अपॉन में डी एक्स। यहाँ पे हमने देखा कि ये जो फंक्शन है वो टाइम का है, बट यहाँ पे फंक्शन जो है वो डी एक्स का होता है। कभी-कभी हमें क्वेश्चन जो है वो डी टी में ना दे करके डी एक्स में दे देता है, तो वहाँ पे ये फॉर्मूला जो है आपके लिए मतलब आप कह सकते हो बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होगा, क्योंकि वहाँ पे आपके पास टाइम के बारे में कोई जानकारी नहीं होगी, तो उस समय आपको डी एक्सीलरेशन का जो फॉर्मूला है वो v d v upon d x ये लगाना पड़ेगा। ठीक है, इसमें भी अपना एक नोट पॉइंट है, देखते हैं वो क्या है। ये कह रहा है कि if v is constant then direction and magnitude both are must be same. अगर आपसे क्वेश्चन में कहा है कि जो वेलोसिटी है वो कांस्टेंट है, तो आप उसका मतलब क्या रखोगे कि अगर वेलोसिटी कांस्टेंट है तो इसमें क्या होता है कि जो अपनी डायरेक्शन है और उसका जो मैग्नीट्यूड है वो दोनों साथ साथ जो है वो क्या होंगे, सेम होंगे। अगर उनका डायरेक्शन बदल रहा है, मैग्नीट्यूड बदल रहा है, तो वो वेलोसिटी नहीं कही जाए, क्योंकि हम जानते हैं वेलोसिटी एक वेक्टर क्वांटिटी होती है। और हमने जो है पिछले वीडियोस में ये एक्सप्लेन किया है कि दो वेक्टर आपस में इक्वल कब होते हैं, वो भी हमने देखा था कि जब उनके जो मैग्नीट्यूड हैं और उनका जो डायरेक्शन है अगर वो सेम होता है तब वो जो है क्या होते हैं, वो वेक्टर्स इक्वल होते हैं। अब जैसे हमने एक्सीलरेशन पढ़ा था वैसे ही एक टर्म होता है रिटार्डेशन। ये होता है कि जब एक्सीलरेशन और वेलोसिटी दोनों अपोजिट डायरेक्शन, जैसे कि यहाँ पे ये कोई अगर एक ऑब्जेक्ट है, ये इस तरफ जा रही, इसका एक्सीलरेशन है ए, बट इसकी जो वेलोसिटी है वो है इस साइड। या फिर आप कुछ इस तरह से समझे कि ये जो है आगे जा रहा है वेलोसिटी we one से, बट जो एक्सीलरेशन है वो लग रहा है इसके अपोजिट डायरेक्शन में, मतलब वेलोसिटी है पॉजिटिव में, एक्सीलरेशन है निगेटिव में, तो इसे हम कहेंगे रिटार्डेशन। ये सिचुएशन जैसे कि आप जो है कार चला रहे हो तो कार की एक मैक्सिमम स्पीड होगी, मैक्सिमम स्पीड में आप जाने के लिए क्या करते हो, एक्सीलरेटर दबाते हो। तो एक्सीलरेटर जब आप दबाते हो तो आप आ, अपनी कार को एक्सीलरेट करते हो, बट वहीं जब आप ब्रेक लगाते हो तो आप क्या करते हो कि वेलोसिटी को अपनी कम करते हो, तो वो अपना काम करता है रिटार्डेशन। यहाँ पे इसका मतलब यह है कि जो वेलोसिटी है और एक्सीलरेशन वो जो है अपोजिट होते हैं। ठीक है, ये चीज़ आपको जो है ये ध्यान रखनी होगी। इसके बाद अपना दूसरा नोट है, ठीक है, यहाँ पे नोट्स हैं, जितने नोट लिखे हैं मैंने वो आपके जो नोट्स हैं उसमें तो होने ही चाहिए, क्योंकि ये मोस्ट इंपॉर्टेंट नोट्स हैं। ठीक है, पूरे चैप्टर का जो एक तरह से समरी है, जो कंक्लूजन है, वो आपके लिए मैंने जो है इस यहाँ पे लिख करके लाया है। ठीक है, ये मेरे पर्सनली नोट्स हैं, ठीक है, पर्सनल मेरे नोट्स हैं, ठीक है, जिससे कि मैं आ, जो है इन सारी चीज़ों को एक्सप्लेन करता हूँ। तो ये कह रहा है कि इफ एक्सीलरेशन जो है वो ज़ीरो है या फिर एक्सीलरेशन कांस्टेंट है। इसका कहने का मतलब है कि जो अगर एक्सीलरेशन वो ज़ीरो है या डेल्टा ए ये ज़ीरो है, एक्सीलरेशन कांस्टेंट का मतलब होता है उसका मैग्नीट्यूड चेंज ना हो, ठीक है, उसका मैग्नीट्यूड जो है वो चेंज ना हो, तब वो क्या कहलाता है, वो कहलाता है यूनिफॉर्म मोशन, ठीक है। वो एक स्ट्रेट लाइन में जाता है। अगर एक्सीलरेशन चेंज नहीं होगा तो वो जो, आ, पार्टिकल है वो एक स्ट्रेट लाइन में जाएगी, ठीक है। तो हम, आ, जो है नेक्स्ट वीडियो में एक्सीलरेशन से रिलेटेड जितने भी ग्राफ्स होते हैं, वेलोसिटी से रिलेटेड जितने ग्राफ होते हैं, X T curve, V T curve, A T curve, ठीक है, V X curve, A X curve, जो है ना, इन सारे के ऊपर जो है एक, आ, वीडियो जो है वो हम बनाएँगे जिसमें हम सारे ग्राफ को जो है वो कवर करेंगे। अब मोस्ट इंपॉर्टेंट जो है अपना होता है कि equation of motion if acceleration is constant, क्योंकि ये टर्म जो है वो बहुत बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आपको जब भी कहीं लिखा मिले कि एक्सीलरेशन कांस्टेंट है तब आप इन सारी इक्वेशंस को जो है वो लगा सकते हैं। अगर एक्सीलरेशन आपका वेरिएबल है तब आप इन सारी चीज़ों को नहीं लगा सकते हैं। Please remember this thing. जो हमारे इक्वेशन का जो पहला, आ, मोशन का जो इक्वेशन है वो पहला होता है कि v is equal to U plus A T. यहाँ पे ये जो v है वो अपना होती है फाइनल वेलोसिटी, ये होती है अपनी इनिशियल वेलोसिटी, और ये तो अपना हम जानते हैं कि ये अपनी एक्सीलरेशन होती है, ये जो है वो टाइम होता है। ये सारी चीज़ें जो है वो आप यहाँ पे जानते हैं। यहाँ पे आप लिख सकते हैं कि जो v है वो, आ, रिप्रेजेंट करेगा यहाँ पे अपना क्या, फाइनल वेलोसिटी, और जो u है वो है अपनी इनिशियल वेलोसिटी। A का मतलब तो आप जानते ही होंगे ये एक्सीलरेशन है, और यही जो t है वो रिप्रेजेंट करता है टाइम को, ठीक है। तो ये चार पैरामीटर्स जो हैं वो आपको ध्यान में रखने, और यहीं पे जो s है वो डिनोट करता है डिस्प्लेसमेंट को, ठीक है। अब सेकंड जो इक्वेशन है वो है s is equal to U T plus half A T square. Third equation है v square is equal to U square plus two A S. और इसी, इसी से, इसी मतलब आप कह सकते हो इसी इक्वेशन से ये चीज़ जो है वो यहाँ पे डिराइव होती है कि जो s होता है वो होता है final velocity plus initial velocity upon two into T, ठीक है। तो ये जो है ये अपना एक, आ, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट फॉर्मूला होता है। कहीं कहीं हमें क्या होता है कि क्वेश्चन में एक्सीलरेशन नहीं गिवन होता है, तो उस समय हम अपने इनिशियल वेलोसिटी और फाइनल वेलोसिटी से जो है, आ, डिस्प्लेसमेंट के रिजल्ट को जो है वो निकाल सकते हैं। अब आगे हम बात करते हैं कि स्टॉपिंग डिस्टेंस और स्टॉपिंग टाइम क्या होता है। स्टॉपिंग डिस्टेंस, स्टॉपिंग टाइम का मतलब होता है कि जब आप ब्रेक लगाते हो कार में तो वो ब्रेक लगाने के बाद, ब्रेक जब आपने उस पर अप्लाई किया तो उसके बाद वो कितना डिस्टेंस जो है वो ट्रेवल करेगी, या ब्रेक लगाने के बाद वो कितने टाइम में जो है वो रुकेगी। तो इस केस में अपना क्या होता है कि जो एस होता है वो भी ज़ीरो हो जाता है, क्योंकि वो फाइनली जो है वो क्या करेगी, आ, जो वेलोसिटी है वो होगी ज़ीरो, क्योंकि फाइनली जो आ, उसकी स्पीड है वो रेस्ट पे आ जाएगी, तो रेस्ट पे आएगी तो जो उसकी फाइनल वेलोसिटी है वो ज़ीरो हो जाएगी। तो इस केस में क्या होता है कि in this case final velocity जो है वो ज़ीरो होगी, इनिशियल वेलोसिटी you होगी, क्योंकि वो किसी न किसी वेलोसिटी से चलेगी तभी तो आप उस पर ब्रेक लगाओगे, तब वो आगे जा करके जो है वो रुकेगी। तो इसका जो बेसिक डायग्राम मैंने यहाँ पे बना रखा है, इसे जो है आप आसानी से देख सकते हैं। और इसे जो है हम अपने फर्स्ट इक्वेशन ऑफ मोशन से जो है वो निकालते हैं कि v is equal to U plus A T. इसमें हम v की वैल्यू जो है वो ज़ीरो रखते हैं, u की वैल्यू जो है हमने जो इनिशियल स्पीड दी रखी होती है वो रखते हैं, और एक्सीलरेशन जो हम वहाँ पे लगाते हैं उस समय, तो हमें स्टॉपिंग टाइम निकल के आता है t is equal to U upon A. Most important formula है, इसे आपको जो है वो रिमेंबर रखना है, ठीक है। और फिर इसके बाद हम अपने इक्वेशन ऑफ मोशन का जो हमारा थर्ड इक्वेशन होता है उससे हमने ये निकाला है कि v square is equal to U square plus two A S, क्योंकि फाइनल वेलोसिटी अपनी जीरो हो जाती है, इनिशियल वेलोसिटी हमें कुछ ना कुछ दी होगी, जो हमें डिस्टेंस निकालना है वो हमें यहाँ पे फाइंड करना है, एक्सीलरेशन कुछ ना कुछ तो गिवन होगा, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होता है कि इक्वेशन ऑफ मोशन में आपको सारी चीज़ें जो हैं वो आ, आपका जो साइन कन्वेंशन होता है उसके हिसाब से रखनी होती है, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे ये जब जीरो होता है तो इसे इस साइड ला करके हम लिख सकते हैं कि v square is equal to two A S. तो और यहाँ से हमारे जो इक्वेशन बनता है वो हो जाता है s is equal to U square upon two A. आप अगर मोशन इन वन डायमेंशन के सारे फॉर्मूलेज को अच्छे से याद कर लेते हैं तो मोशन इन टू डायमेंशन के जो फॉर्मूले होते हैं वो एकदम सिमिलर होते हैं, बस उसमें क्या होता है कि वेक्टर्स के जो कंपोनेंट होते हैं वो ऐड होते हैं, ठीक है। या हम कह सकते हैं कि उसकी जो डिफाइनिंग होती है वो वेक्टर कंपोनेंट के आ, हिसाब से जो है वो हो जाती है। तो अगर आप first motion in one dimension को अच्छे से उनके फॉर्मूलेज को जो है वो रिवाइज कर लेते हैं, याद कर लेते हैं, तो मोशन इन टू डायमेंशन में जो है वो आपको समझना, चीज़ों को, इक्वेशंस को याद रखना बहुत ही ज़्यादा ईजी हो जाता है, ठीक है। और ये अपना एक मोस्ट इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है डिस्प्लेसमेंट इन एनथ सेकेंड। इसका जो फॉर्मूला है वो होता है S N is equal to U plus half U plus half A into two N minus one. N यहाँ पे क्या है कि हम अगर जैसे मान लीजिए कि हम निकाल रहे हैं कि डिस्प्लेसमेंट हमारा निकालना है फिफ्थ सेकेंड में, फिफ्थ सेकेंड में डिस्प्लेसमेंट, तो यहाँ लिखेंगे S fifth is equal to U अपना, और जो एन है एन की जगह हम फाइव पुट करेंगे, क्योंकि यहाँ पे अगर एन है तो यहाँ पे भी एन है, तो इन दोनों की जो वैल्यू होगी वो सेम होगी, ठीक है। अब हम बात करते हैं मोशन अंडर ग्रेविटी की। ये क्या होता है कि इसमें क्या होता है कि मोशन अंडर ग्रेविटी के अंदर जो हम चीज़ें फेंकते हैं वो जो अपनी अर्थ के द्वारा जो सॉरी ग्रेविटेशन फील्ड या जो ग्रेविटी से जो चीज़ें जो हैं वो अट्रैक्ट होकर जो वापस आती हैं, अर्थ पे, उसके रिस्पेक्ट में जो है हम यहाँ पे मोशन की स्टडी करते हैं। जैसे कि हमने किसी पार्टिकल को अर्थ के सरफेस से फेंका you velocity से, तो वो क्या करेगी, ऊपर जाएगी, ऊपर जाने के बाद वो वापस जो है वो अर्थ पे वापस आ जाती है, क्योंकि वहाँ पे एक्सीलरेशन जी होता है, वो कुछ ना कुछ हाइट पे जाएगी जो कि यहाँ पे दिया गया है। और जब वो मैक्सिमम हाइट पे पहुँचेगी तो यहाँ पे इसकी वेलोसिटी उस समय के लिए, उस टाइम के लिए जीरो हो जाती है, ठीक है। बट एक्सीलरेशन अपना यहाँ पे क्या होता है, निगेटिव होता है। इसे जो है हम आप कह सकते हो साइन कन्वेंशन में हम जो है ऊपर की डायरेक्शन को पॉजिटिव और नीचे की डायरेक्शन को निगेटिव मानते हैं बाय डिफॉल्ट, ठीक है। इसमें आप कोई भी चेंज ना करें। अब इस केस में हमने किसी भी बॉडी को अगर प्रोजेक्ट किया है ऊपर की तरफ, तब क्या होगा, टाइम टू स्टॉप वो ऊपर जाकर के एक इंटरवल में या एक इंस्टेंट पे जो है वो रुकेगी, उसके बाद वो वापस, क्योंकि आप समझिए कि अगर कोई चीज़ इस तरह से जा रही है इनिशियली और उसे जो है फाइनल इसी पॉइंट पे आना है तो उसे कहीं ना कहीं टर्न लेना पड़ेगा, ठीक। अगर उसे टर्न लेना पड़ेगा तो यहाँ पे इसकी वेलोसिटी जो है वो v is equal to zero हो जाएगी, क्योंकि यहाँ पे ये रुकी है, रुकने के बाद ये फिर नीचे आई, क्योंकि यहाँ से ये गई तो यहाँ पे इसे रुकेगी, क्योंकि अगर ये ऊपर जाती रहेगी, ठीक है, ये आपको दिखाने के लिए, बट अगर कोई चीज़ आप ऊपर की तरफ फेंकते हो तो ये ऐसे जाता है और फिर ऐसे नीचे आता है, ठीक है, अगर आप एयर रेजिस्टेंस को नेग्लेक्ट कर देते हो तो। अब इस समय में हमारा अजम्पशन है वो है कि एयर रेजिस्टेंस जो है वो यहाँ पे निग्लिजिबल है। अब हम बात करते हैं टाइम टू स्टॉप की, जो पार्टिकल हमने फेंका था अर्थ से वो कितनी देर में रुक जाएगा, ये उसकी वेलोसिटी जो है वो जीरो कब हो जाएगी। तो इसमें हम we zero रख देंगे, वही फंडामेंटल इक्वेशन हम लगाएंगे। First equation v is equal to u plus a t, उसमें हम v की वैल्यू जो है वो जीरो पुट करेंगे, u हमें पता होगा जो कि जिस स्पीड से हमने उसे, जिस वेलोसिटी से हमने उसे फेंका है वो है। यहाँ पे जो एक्सीलरेशन होगा वो माइनस जी होगा, तो यहाँ पे हमने माइनस जी रखा और टाइम टी। इसके बाद ये अपनी एक सिंपल इक्वेशन बन जाती है लीनियर, इसे हम सॉल्व करते हैं तो हमारे पास आता है t is equal to u upon g, ये अपना स्टॉपिंग टाइम होता है। तो इसे जो है हम मार्क कर लेते हैं। चलिए सेम इसी तरह अगर वो, अगर हम किसी चीज़ को ऊपर फेंके हैं तो उसकी कुछ ना कुछ हाइट होगी जो कि यहाँ पे दी गई है। अब हमें हाइट पता करना है कि वो हाइट कितनी होगी, तो थर्ड इक्वेशन हम यूज करेंगे जैसे हमने पहले यूज किया था। तो v square is equal to u square plus two a s, ठीक है। तो we square यहाँ पे अपना जीरो हो जाता है, you square हमने कुछ वेलोसिटी पता होगी, माइनस क्यों लगा, क्योंकि यहाँ पे जो एच है वो भी निकल के माइनस ही आएगा, क्योंकि इनिशियल पॉइंट जो है ये है, फाइनल इनिशियली हमने यहाँ से यहाँ फेंका, फाइनली ये यहाँ पे पहुंचा, ठीक है। तो ये चीज़ अपनी क्या है, निगेटिव, क्योंकि हमने जो डिस्टेंस है वो इस डायरेक्शन में जो है वो मेजर कर रहे हैं हम, तो ये चीज़ें जो है वो निगेटिव हो जाती है। तो यहाँ पर हम निगेटिव रखेंगे तो हमें मिलेगा v square is equal to two g h, तो एच इज इक्वल टू हमें निकल के आ जाता है v square upon two g.
ये भी अपना एक मोस्ट इंपॉर्टेंट फॉर्मूला जो है वो है, क्योंकि अगर आप देखोगे कि अभी हम भी मोशन इन टू डायमेंशंस के जो आ, जो अपने फॉर्मूलाज हैं उसे भी देखेंगे तो ये सेम इन्हीं की तरह मैच खाते होते हैं, बस खाली यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे वाई लग जाएगा। वाई मतलब ये आप कह सकते हो कि ये हो जाएगा u square y upon two g, यही इक्वेशन चलेगी। बट वी वाई हम वहाँ पे क्या रख देंगे, वी वाई हम वहाँ पे रखेंगे you sine theta, बस इतना ही चेंज होगा, बाकी कुछ नहीं चेंज होगा उसमें, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें जो है हम वहाँ पे देखेंगे, तो इसे हम यहाँ से इरेज कर देते हैं। चलिए आगे चलते हैं। अब इसके बाद अपना आता है जो टाइम ऑफ अ फ्लाइट है, क्योंकि हमने देखा कि कोई पार्टिकल वो ऊपर गया, ऊपर से नीचे आया, तो यहाँ से यहाँ तक जाने में उसे टाइम लगा you by जी, और वही टाइम इसे लगेगा नीचे भी आने में you by जी, तो टोटल टाइम यहाँ से हो जाता है अपना two u by g. Time of ascent is equal to time of descent, ये भी जो है इक्वल होते हैं, क्योंकि जितना टाइम उसे ऊपर जाने में लगेगा उतना ही टाइम उसे ऊपर से नीचे आने में भी लगेगा। अब जैसे हमें पूछ लिया कि वेलोसिटी एट एनी हाइट, तब आप क्या जवाब दोगे। जैसे एक क्वेश्चन जो है वो हमें एक दे रखा है यहाँ पे, क्वेश्चन के थ्रू जो है समझते हैं। ये कह रहे हैं find the velocity at the half of maximum time height. Maximum height जब उसकी जो मैक्सिमम हाइट है अगर वो उसका आधा है तब आपको वेलोसिटी फाइंड करनी। तो एच मैक्स जो है वो आपको दे ही रखा है कि जब वो आधी आधे हाइट तक पहुंचती तब उसकी वेलोसिटी क्या है, तो एस ये तो हमें पता है एच बाई टू आधी हमें दी हुई है, वही फॉर्मूला हम लगा देंगे कि h max is equal to u square upon two g, और जब हम उसे सॉल्व करेंगे तब हमारे पास क्या निकल के आ जाता है, v square is equal to u square upon two. इसके बाद क्या हुआ कि हमें जो है एस की वैल्यू दे रखी है, फिर इसके बाद हम थर्ड इक्वेशन यहाँ यूज करके एस ए और यू की मदद से हम यहाँ वेलोसिटी जो है वो फाइंड कर लेंगे। फाइनली जो अपना आता है कि एच मैक्स के हाफ डिस्टेंस पे उसकी जो वेलोसिटी होगी किसी पार्टिकल की, तो वो होती है v is equal to under root u square upon two. चलिए एक दूसरा नोट्स अपना होता है कि मोशन अंडर ग्रेविटी जो है वो सिमेट्रिक होता है अबाउट मैक्सिमा, ठीक है। इसका क्या मतलब है सर? इसका मतलब ये है कि अगर कोई पार्टिकल जो है यहाँ पे है, कोई पार्टिकल अगर ये ग्राउंड है अपना, तो यहाँ से अगर आप किसी चीज़ को ऊपर की तरफ फेंकते हो वेलोसिटी we, we से, तो वो ऊपर जाएगा, ऊपर जा कर के फिर इसके बाद वो नीचे आता है, तो उसे जितना टाइम ये, ये जो पार्टीशन है जितना डिस्टेंस वो इधर कवर करेगा मान लेते हैं, वही डिस्टेंस जो है एक्स जो है वो सेकेंड पार्ट में भी ट्रेवल करेगा। जितना टाइम इसे यहाँ से लेकर के यहाँ तक जाने में लगा है उतना ही टाइम इसे यहाँ से लेकर के यहाँ तक आने में भी लगेगा, क्योंकि हमने देखा था जो टाइम ऑफ एसेंट होता है वो इक्वल होता है टाइम ऑफ डिसेंट के, ठीक है। चलिए ये चीज़ तो सर हमें।